हेलो नमसकार मेरा नाम दल्बीर है और मेरे इस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मेरे इस यूटूब चैनल का नाम इंडियन टेक्निकल फार्मिंग है और आज मैं आपके लिए खिति से जुड़ी एक नई वीडियो लेकर आया हूँ इस वीडियो में मैं आज आपको बताता हूँ कि बाजरा की बिजाए के समय कौन कौन सी साफ़दा ने रखे जिससे कि 20 गाउं कौन 100 पर 30 तक हो जिससे कि हमें कम खर्च वा कम समय में ज्यादा से ज्यादा फसल की पैदावार प्राप्त हो जिससे कि हमें के चींकम पराप्त हो। इस वीडیो को अंतक जरूर देखे ताकि आपको खेती से जुड़ी से भी जानकरी पराप्त हो। अगर आप चैनल पर नए हो तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा like share तर्था चैनल को subscribe जरूर गरेい ताकि अन्य किसानों को खिती से जुड़ी सभी जानकरी पराप्त हो और आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे चलो चली ये वीडियो को स्टार्ट करते हैं हेलो, नमस्कार, सभी वायो का इंडियन टेकनिकल फार्मिंग में आज आपका स्वागत है आज मा आपको छैसम 84 पौहिड राइटी के बारी में आज मा आपको बताऊंगा यह किसम खरीब और जयाद के लिए उपयूकत है और या सुछा सैन करने की समथा रखती है इसके फोदों की आईट साड़े चैसे साड़े साथ फिट तक रहती है तथा इसका फोदा लगबग कर टाई तक पूरी तरह रहा रहता है यह वराइटी 75 से 82 में पककर त्यार हो जाती है इस वराइटी का तन्हा मजबूत जड़तंतर गैरा तता फैला हुआ होता है 6.84 वराइटी का सिटा रोईदा दानों से कशा हुआ इसकी सिट्टे के आईट 35 सेंटिमेंटर होती है और यह एक समानुचाई की होती है 6.84 वराइटी की पैदावार की बात करे तो इसकी पैदावार की समीता 32 से 35 क उन्टर परती एक टेर होती है और इसके सुकेचारी की बात करे तो 80 से 90 की उन्टर सुका अराचारा हमें देखने को मिलता है 6M 84 वराइटी यह वराइटी जोग्या और डाउनमिल्टी रोक के परती अवरोधी किसम है किसान साथियो 6M 84 वराइटी अधिक पैदावार देने किसमता रखती है इसकी विजाई की हम बात करें तो पोद्य से पोद्य की दूरी 15 सेंटीमेटर और लाइन से लाइन की दूरी 15 सेंटीमेटर रखना होता है लगवग एक एकटेर में लगवग 2 लाख के करीब पोदों की जोट होती है छैसीम चुराशी की वरैट्टी का दाना मोटा थता बूरे रंगा होता है इसकी पैदावार अच्छी होती है अगर आप ज़्यादा पैदावार लेना चाहता हो तो इसकी अगेत्ती विजाई सुरू करें अगर आप इसकी पैदावार पर असर पड़ता है अगर मेरी याई है आपको वीडियो पसंद आये तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर और इंडियन टेक्निकल फार्मिंग चैनल को सब्सक्राइब करें जै ज्वान जै किसान धन्यवाद बाजरे की खित्ती की पूरी जानकारी बाजरे की खित्ती सिचित थ्था ऐसिचित छेत्रों में की जाती है अधिक बाजरे का उत्पादों और लाबेतु उन्नत टक्निक के अपनाना आप सका है भारत दुनिया का अगनी बाजरा उत्पादक देश है यहां लग बग पिचासी लाख एक्टेक छेत्र में बाजरा की खित्ती की जाती है जिसमें से 37,36 राजस्तान, माराष्ट, गुजरात, उत्तरपदेश, एम, अरियाना राज्यों में है देश के सुसक थथा ऐसुसक छेत्रों में यह प्रमुखाद्य है और साथ ही पॉस्टों के पॉस्टिक चार उत्पादन के लिए भी बाजरे की खित्ती की जाती है पॉस्टों के दुष्टी से जहां इसके दाने में अपिचाकरत अधिक प्रोटीन वसा मिलती है वहीं कारवाइटेट खनीज तत्तों केल्सिम केरोटिन राइबोफिलेविन विटामिन वी और नियाशिन विटामिन विटामिन वी शिक्स भी पर चूर मातरा में पाया जाती है गेवं यह चावड के बेशा बाजरे में यह लो तत्तों भी अधिक होता है अधिक उर्जाओं नेके कारण बाजरे को सर्दियां के मौसमें खाने में अधिक उप्यूग किया जाता है बाजरा के चानरे में प्रोटिन, केल्शिम, भास्पोस और कनीजलोन अप्यूक मातरा में यह आईड्रोरसैनिक अमल सुर्ख्षित मातरा में पाया जाता है बाद के कुल बाजराशितर का लगवग 85-36 ऐसी चित है जिससे की मानसुगन की अनिशित्ता की तरह बाजरा की उत्पादक्ता में भी उतार चड़ाव रहता है इसके तरिक कुछ रोगों और किटों का प्रकोप यह विग्यानिक तरिके से फसल परमदन नहीं होने से इस फसल की पैदावार अन्य खरीब की अनाजवाली फसलों की तुलना में कम हो जाती है परन्तो यदि सही किसम का चुनाओ और खित्ती के लिए उननत तक्निक के और पौद सरक्षन तक्निक के यह अपनाए जाए तो बाजरा की पैदावार में लेखनी अवद्दी की जा सकती है इसमें बाजरा से जुड़े खित्ती की जानकारी का लेख है बाजरे से जुड़ी खेती की हर जानकारी नौ शिचित्य थथा बरानी चेत्यों में इसकी खेत्ती की जाती है। नमबर दस जलगा परबंदन, नमबर ग्यारा कीट परबंदन, रोग परबंदन, नमबर बारा सिचाई, नमबर तेरा बाजरे की कटाई, नमबर चुदा बाजरे की कडाई, नमबर पंदरा बाजरे का बंडारन. बाजरे की बिजाई का समय बाजरे की बिजाई का समय आ गया है किसान उनत किसम की बिजाई कर मुनाफ़ा कमा सकते हैं संकर बाजरे का बिज हर साल नया लेकर ही बिजाई करे शित्चित छित्र में आप इसकी मई मा में बिजाई कर सकते हो बाजरे की विजाई जून माँ से पंदरा जुलाई तक कर सकते है विजाई से पुरो बीज को उपचार करना ना बुले उपचार के लिए 10 पतिसे नमक के गोल यानि 10 लेटर पाने में एक किलोग्राम नमक में बाजरा में बीज को थोड़ा थोड़ा डालकर हाच से इलाई चेपा के पिंड थता तेटते वे पदातों को निकालकर नश्ट कर दे इचे बेठे वे बारी बिज्जों को साप पानी से तीन से च्यार बार अच्छी तरह दोकर चाह में शुका लिए खेत का चुनाव इसके बाद हम बाजरा की बिज्जाई के लिए खेत का चुनाव करते हैं अगर पहले उस खेत में सर्शों की बिज्जाई की थी तो सर्शों के पानों को रोटा बटर की साथा से एक दो बार अच्छी तरह से जूताई कर दे ताकि सर्सों के पानना अच्छी तरह मिट्टी में मिल जाए फिर आप हैरों की साथा से उसकी एक दो बार अच्छी तरह जूताई कर दे फिर आप लेजर लेवलर की साथा से खेत को समतल कर दे ताकि खेत किसी चाई अच्छी तरह से हो सकी। मिट्टी की जांच सबसे पहले अपने खेत की मिट्टी की जांच करवा लिए जिससे हमें यापता चल जाता है कि मिट्टी में किन-किन पॉसकतों की कमी है। और खेत के मिट्टे किन किन फसलों के लिए उप्यूकत है और इस मिट्टे में कौन कौन सी फसले उगाई जा सकती है जैसे गहूं चनारा, सरसो इराया, भरसीन, गहना, आलू, मक्का, बाजरा का पास, इतियादी मिट्टे के जांच से हमें या पता चल जाता है कि इसका प्याचमान कितना है पाने के जांच अगर आप फसल की विजाई के लिए नेरी पानी का इस्तियमाल करते हैं तो यह सभी परकार की फसलों के लिए अच्छा है अगर आप बारिस के पानी से फसल की सिचाय करते हैं तो भी एस भी फसलों के लिए अच्छा, इसमें बीजगाँ कुरून लगबग 100% तक हो जाता है अगर आप टिवल के पानी से फसलों की विजाय करते हैं तो इस टिवल के पानी की जांस करवाना बहुत जुरूरी है अगर टिवल का पानी पिने में मिठा है तो इसमें पानी का पीपिम ज़्यादा हो सकता है और बीजगाँ के समय यह एक समस्या बन जाती है अगर पाने का पीपियम एक जार से कम है तो यह सभी परकार की फचलों के लिए उप्यूकता है और सभी परकार की फचलों के लिए अच्छा है और इसमें बीज गांकूर्ण सोपर 30 से तक हो जाता है अगर पाने का पीपियम एक जार से जादा है तो इसमें बीज करवाना बहुत जुरूरी है अब हम बात करते हैं बाजरा की बिजय के लिए बुमी बाजरा की फसल सभी अच्छी जल निकास वाली सभी तरह की बुमी में कि जा सकती है परन्तों बलूई दोमट मिट्टी इसके लिए सरोगतम है बाजरे के लिए बारे बुमी कम अनुकुल करती है और इसकी अधिक बुमी की आ सकता नहीं होती जलवाईयों बाजरे की खेती गर्म जलवाईयों 400-600 मिली मिट्र वर्षा वाले चेतरों में बलेप बातिक की जा सकती है 32-37 से ताब मान बाजरे के लिए उप्यूकत माना गया है यदि पुश्पन अवस्ता में वर्ष सीचाय कर दी जाए तो फूल नू जाने के आकां़ बाजरे में दानों काब राख कम हो जाता है वाल्यू में दाना बढ़ने के वस्ता में यदि नमिय दिक हो और तामन कम हो तो अरगट रोक के प्रकौप होने की सबाना ज्यादा बढ़ जाती है फसल पत्तिया पाजरे की के साथ यदि दलन्नी फसल जैसे मूं गुवार अरर मोट और लोबिया को अंता फसल के रूम में बोया जाए तो ना के बाजरा के उत्पाद में वर्द्धी होती है बलकि दलनों के काण मिट्टी की उरुपता में भी सुधार होता है और अत्रिक दाल उत्पादन से कर्शकों के आयो में भी वर्द्धी होती है साथ ही दलन वर्ग ये फसले अधिक नाइट्रोजन सित्थी करण करती है जिससे मिट्टी में नाइट्रोजन बट जाती है फर सुरुप उरुकों से नाइट्रोजन कम देनी पड़ती है जिसे कर्शी की लागत में बहुत कमी आती है फसल तरा मीर भाजरा चना माटर या मशूर भाजरा गहूं या सरसों या गरिजन सम्काली मुंग्दव्ण भाजरा कीия उनत किस्में अलग अरह के लिए उनत किस्मों का ही चुनाओ करना चाहिए क्योंकि ये कम समय वा कम कर्च में ज्यादा से ज्यादा उत्पादन देती है में ज्यादा के लिए उपचारित बीज का ही प्रियोग करना चाहिए एक अंकड के लिए बीज की माफतरा लग वग डेड़ से डाई किलो प्रियापत रहती है यह बीज की वराइटी पर निरबर करता है अगर आप संकर किस्मों के बीज की बीजादा करते है तो लग वग एक अंकड में डेड़ से दो किलोगराम वीजगी आप सकता होती है मैं बीजाई के समचारित वीजों का ही इस्तेमाल करना चाहिए क्योंकि इससे रोग की स्वावना आने की कम रहती है जैसे रियाना के लिए अच्छी दस अच्छी बीज पूसा चारसो त्राड़ाइस पूसा जैसे 6.90 है पूइनेर 6.88 पूइनर 6.82 है अलग अलग वराइट्या है यह आप अपने चेत्र के साबसे प्रियोग कर सकते हैं इसके बाद हमें अच्छी तरके से खेत की त्यारी कर लेनी है गर्मियों में घरी जुताई करें और उत्तम जलन निकास के लिए खेत को समतल कर बाजरा की अच्छी पसल लेने के लिए एक जुताई मिट्टे पलटने वाली हल से करनी चीए और इसके बाद दो तिन बार जुताई करके बुआई करनी चीए दिमक तता लटके पर कोप वाले चेत्रों में 25 किलोग्राम परती एक्टर की दर से फोरट अंतिम जुताई से जुताई विद्धी द्वारा भी सबलता परूत की जा सकती है इसलिए खेत को समतल करना था मिट्टी पर पूरो फसल के अवसेशों का आवरण करना लापर्द होता है अब बात करते हैं फसल की बौई की बौरानी छेदरों में मानसिन की पहली बारिस के साथ ही बाजरे की बौई कर देनी चाहिए उत्री बात में बाजरे की बौई के लिए जुलाई का पर्तम पकवार शुरूत्तम है 25 जुलाई के बाद बौई करने से 40-50 किलोग्राम पर्ति एक्टर पर्ति दिन पैदावार में नुक्सान होता है बौई के लिए 50-50 किलो पर्ति एक्टर बीज गया सकता होती है बाजरे की फसल 45-50 सेंटिमेटर की दूरी पर कतारों में बोनी चाहिए बौई के 10-15 दिन बाद यदि पौदे गने हो तो पौदे की स्टाई कर देनी चाहिए और पौदे से पौदे की दूरी 8-10 सेंटिमेटर रखनी चाहिए जिससे पर्ति एक्टर एक्टर में 1.56 से 2 लाग पौदे पर्ति एक्टर पराप्त हो सके इस संख्या में पौदे लगाने से बाद रखी अधिक्तम पजली जा सकती है फसल की रुपाई यदि मानसुन देरी से आए या किनी कार्णों से समय पर भौई ना कर सके पौदे की अच्छी पड़वार के लिए बली प्रकार से खेत की त्यारी करें बारा से पंदरा किलो यूरिया डाले दो से तिन सब्ता बाद पौदे की रुपाई मुख्या खेत में करने चीए जब ओदो को केरियों सुख़ड़े तब जोडों की सतिकम करने के लिए ध्यान रके की नर्शी में प्रह पतनमी हो जहां तक संबह हो रुपाई वर्षा वाले दिन ही करने चीए बाजरे की रुपाई की निमलक थलाब है रुपाई विद द्वारा बाजरा वगने से जुलाई की तीसरी सब्ता से मागे परत्म पकवाड़े तक रुपाई कर अच्छी पादावार ली जा सकती है बाजरे की रुपाई वाली फसल सिखरे पकति है और बाद में कब तामान हो जाने पर भी फसल पर प्रतिक्वल परवाउनी पड़ता है रुपाई वाली फसल अपहिसा कर भाई वर्षा का सामना अच्छी तरह से कर लेती है रुपाई के समय रोग गर्स्त कमजोर हो है बेमेर पोदों को पचांकर लग किया जा सकता है इस प्रकास भी पोद्य वस्तों के बाजरा का उत्पादन भी अधिक होगा उल्लाम में सकततन प्रबंदन की शिच्छेत्रों में मिट्टी प्रिक्षन के दारपा संतुलक उरुका प्रियोक ना दिकला पर होता है परन्तु यदि मिट्टी जांक पर नाम उपलब दनी है तो शिच्छेत्रों के लिए नाइट्रोजन असी किलोग्राम परती एक्टर फासपोस चा अक्टर और प।टास 30 किलोगराम परती एक्टर प्रिया पतेल सिच्छेत्रों में जस्ते की कमी हो तो पांच किलोग्राम जस्ता परती एक्टर की दर्से दे जै जिए उरुक जैसे ऐल जो सपिरियम वापासपोर गोलक जैसे उरुको के द्वारा वीजुपचार प्रके ब प्रोजन की शेश मातरा बुवाई से 35 दिन बाद मिट्टी में उप्यूकत नमी होने की शिष्टी में करने चाहिए अगर आप बीज को उपचार करते हैं तो सबसे पहले राई जोबियम सबसे पहले भंगी साइड फिर अने शेक्टी साइड फिर राई जोबियम कल्चर से उपचार करते हैं शिष्टी शेतरों में एक से दो शिष्टाई बाजरे की की जा सकती है यह आप 30-30 दिन के अंतराल पर कर सकते हो विरानी शेतरों में सचाई वष्टा के उपण नेरबर करती है अच्छी वष्टा हो जाती है जल परपंदन यदी बाजरा की फचल मुकेत परानी शेतरों में लिजाते हैं पूल आते समय वाधाना बनते समय नमी का उना तिक आने पर दे हैं अता यह दिशिचाय का सुरूत उपलो दो तो इन वहस्ताओं पर शिचाय करना अलाब पर दोता है बाजरा जल बराव से भी परभाईत हो ज़ता है इसलिए जल निकास का समुचित परबंद और आफशक खरपतवार परबंदन बाजरा की बाद अंकूर्ण से पूरो करते है इसके साथ साथ बाजरे की बवाई के 20 से 30 दिन बाद कुर्पी आगसोले की साहता से खरपतवारों को निकाल देना चाहिए अब बात करते हैं किट परबंदन की नमबर एक दिमक नमबर दो तना मक्षी नमबर तीन सपेज लट दिमक इस इसकी रोक थाम के लिए 15 किलोगराम परते अक्टर दर से आप फुरट इस्तेमाल कर सकते हो नमबर तीन सपेज लट या लट पुद्ध की जोड़ों को काटकर फसल के विविन वस्ताओं में बाजरे को नुक्सान पुंचाती है इसकी रोक थाम के लिए फ्यूड राउन 3 परसेंट आप फुरट 10 परतिशत दानों को 12 किलोगराम परती एक्टर की दर से बाजरे की विवाय किसमें मिट्टी में डालना चाहीँ, अब बात करते हैं रोक परबंदन, रोक परबंदन में मर्द रोमिल आसिता अरकट होता है, मर्द रोमिल आसिता या रोग अरिय बाल रोग बाली मनते हैं बाजर को नुक्सान पर जाता है रोग पुद्धों में बाली उपर शहद जैसी जिपश्पी बुंदे दिखाई दिती है शहद के समान दिखने वाले याप दाध को दिनोबाद सुकर काड़ा पड़ जाता है इस जहरीले पर दाथ को अर्कट के नाम से जाना जाता है जो मानो और पुसों के लिए आनिकारा के होता है बाजरे की संकर की सुमों में यारोग अधिक पहलता है रोक ताम फसल की भुवाई उन्ची समय पर कर रहे हैं करते बुवाई करने से फसल में फूला थिसमतामान कम नहीं होता हुरा तब यह दिख नहीं होती जिससे रोक अपर को कमर रहता है सिद्यो प्रमानित विजु का ही उप्योग करे उप्योगत फसल कर पनाए खेत में रोग अस्त वालियों को काट का जला देना चाहिए यदि उप्रोकत अधुनिक विद्य से बाजरा की फसल ली जाये तो शिचित शेतरों में इसकी उपज 30 से 25 क्यूंटल और 90 से 100 क्यूंटल सुकाचारा परती एक्टर पराप्त होता है और ऐसी चित अवस्ता में 20 से 30 क्यूंटल परती एक्टर दाना हुए साथ से 70 क्यूंटल चुकाचारा मिल जाता है बाजरे का बंडारन बाजरे के दानों को अक्सी तरह से दूम में शुकाई और दानों में नमे की मातरा 8 से 10 पतिसत होने पर ही उप्यूकस्तान पर बंडारन करे अगर यह मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो बाल लाइक पस्टेश करना चैनल को स्ट्राइक जरूरे नहीं आए